इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं मुहम्मद गोरी का इतिहास। देखिए, मुहम्मद गोरी का इतिहास वीडियो काफी लंबा हो गया था तो मैंने इसके दो पार्ट बना दिए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। तो ये है पार्ट वन, जिसमें मैं आपको पढ़ाऊंगा मोहम्मद गौरी के ऐतिहासिक तथ्य, यानी कि मोहम्मद गौरी का हम जो इतिहास पढ़ते हैं तो उसकी हमें जानकारी कहाँ से मिलती है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा तबकात नासिरी और इसके बाद पृथ्वीराज रासो की, मोहम्मद गौरी का परिचय, मोहम्मद गौरी का इतिहास और मोहम्मद गौरी की भारत विजय। तो इन चीजों के बारे में मैं पार्ट वन में चर्चा करने वाला हूं। मोहम्मद गौरी से पहले मोहम्मद बिन कासिम और महमूद गजनवी भारत आए, उन्होंने लूटपाट की और चले गए। लेकिन मोहम्मद गौरी ने भारत में इस्लामिक सत्ता की शुरुआत की और ये सत्ता लगभग 800 वर्षों तक चली। तो आज मैं इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से देखना ताकि ये आपको सही से समझ में आ जाए। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं मुहम्मद गोरी का इतिहास पार्ट वन। ये है सूचना, तो इसे आप जरूर पढ़ें। तो सबसे पहले बात करते हैं ऐतिहासिक तथ्यों की। ऐतिहासिक तथ्यों से मतलब है कि अगर हम किसी शासक का इतिहास पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले हमें यह जानना चाहिए कि हम जो इतिहास पढ़ रहे हैं उसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है। तबकात ए नासिरी, तो सबसे पहले इसकी बात करते हैं। तबकात ए नासिरी की रचना मिनहाज उस सिराज के द्वारा फारसी भाषा में की गई थी और उसमें मोहम्मद गोरी की भारत विजय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान की गई हैं। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है वो मैं आपको समझा देता हूं। तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि तबकात ए नासिरी, इसमें मोहम्मद गौरी की भारत विजय का वर्णन किया गया है। इसमें तराइन का युद्ध का वर्णन भी है और नालंदा तथा विक्रमशिला विश्वविद्यालय को कैसे तोड़ा गया उसका भी वर्णन इसी ग्रंथ में मिलता है। तो इसकी रचना किसके द्वारा की गई थी? मिनहाज उस सिराज के द्वारा फारसी भाषा में की गई थी। दूसरा ग्रंथ है पृथ्वीराज रासो। देखिए, पृथ्वीराज रासो भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है मोहम्मद गौरी के इतिहास को जानने के लिए, क्योंकि मोहम्मद गौरी के कुछ पहलुओं का इसमें बहुत अच्छे से वर्णन किया गया है। पृथ्वीराज रासो की रचना पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि चंद्रवरदाई के द्वारा की गई थी और उसमें भी मोहम्मद गौरी का कुछ इतिहास मिलता है। इसीलिए मोहम्मद गौरी के इतिहास को जानने के लिए पृथ्वीराज रासो ग्रंथ महत्वपूर्ण स्रोत है। तो आपको यहाँ पर ये दोनों ग्रंथों को याद रखना है, पहला तबकात नासिरी और दूसरा पृथ्वीराज रासो। तो इन दोनों ग्रंथों के माध्यम से हमें मोहम्मद गौरी के इतिहास का पता चलता है। तो ये तो थे ऐतिहासिक तथ्य। अब बात करते हैं मोहम्मद गौरी के इतिहास पर। मोहम्मद गौरी का परिचय, तो सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पे परिचय की।
मोहम्मद गौरी का वास्तविक नाम शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी था। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि वास्तविक नाम क्या था, शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी का जन्म ग्यारह सौ उनचास पचास ईस्वी में अफगानिस्तान के गौर प्रांत में हुआ था। तो यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि जन्म ग्यारह सौ उनचास पचास, कहीं उनचास लिखा है तो कहीं पचास लिखा है, तो ग्यारह सौ उनचास पचास ईस्वी में अफगानिस्तान के गौर प्रांत में हुआ था। मोहम्मद गौरी का शासनकाल ग्यारह सौ तिहत्तर से बारह सौ छह ईस्वी के मध्य में था। तो यहाँ पे जितना ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये आपको ध्यान रखना है। मोहम्मद गौरी का स्वतंत्र शासक के रूप में शासनकाल बारह सौ दो से बारह सौ छह ईस्वी के मध्य में था। देखिए मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि मोहम्मद गौरी ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में शासक बने, लेकिन उस समय वो स्वतंत्र शासक नहीं थे। लेकिन स्वतंत्र शासक के रूप में केवल उनका चार वर्ष का शासनकाल था, बारह सौ दो से बारह सौ छह ईस्वी के मध्य में था। मोहम्मद गौरी सुन्नी इस्लाम धर्म के अनुयायी थे। देखिए इस्लाम में दो पार्ट माने जाते हैं, शिया और सुन्नी। शिया और सुन्नी, तो ये मोहम्मद गौरी सुन्नी के समर्थक थे। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि सुन्नी धर्म के समर्थक कौन थे, मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी की राजकीय भाषा फारसी थी। तो मैं आपको बता दूं कि इससे पहले महमूद गजनवी और मोहम्मद बिन कासिम आए तो उनकी जो भाषा थी वो अरबी भाषा थी, लेकिन यहाँ पे फारसी भाषा लिखी हुई है। तो आपको ये याद रखना है कि मोहम्मद गौरी की जो राजकीय भाषा थी वो क्या थी, फारसी थी। मोहम्मद गौरी का इतिहास, अब बात करते हैं इतिहास पर। अभी तो मैं बेसिक जानकारी आपको दे रहा था मोहम्मद गौरी के बारे में, क्योंकि बेसिक जानकारी जो शुरुआती जानकारी थी वो मैं आपको दे रहा था। अब करते हैं मुख्य मुद्दे की बात। मोहम्मद गौरी आधुनिक अफगानिस्तान में स्थित गौर प्रांत के शासक थे। मैं आपको बता दूं कि अफगानिस्तान नाम का कोई उस समय देश नहीं था, वो ईरान के अंतर्गत आता था। ये पूरा का पूरा हिस्सा जो अफगानिस्तान जिसे हम कहते हैं, और कुछ हिस्सा भारत के अंतर्गत आता था। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। तो गौर प्रांत के शासक थे मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में मुइजुद्दीन की उपाधि धारण कर गजनी का सिंहासन प्राप्त किया था। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि मोहम्मद गौरी को ग्यारह सौ तिहत्तर में उनके भाई के द्वारा, जिनका नाम था गयासुद्दीन, तो भाई के द्वारा गजनी का शासक बनाया गया था। उसी समय मुइजुद्दीन की उपाधि धारण की थी किसने, मोहम्मद गौरी ने। ग्यारह सौ तिहत्तर में ही मोहम्मद गौरी के बड़े भाई गयासुद्दीन गौर प्रांत के शासक बने थे। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए ग्यारह सौ तिहत्तर में मोहम्मद गौरी के जो बड़े भाई थे जिनका नाम था गयासुद्दीन, तो वो गौर प्रांत के शासक बने और उन्होंने ही मोहम्मद गौरी को गजनी का शासक नियुक्त किया था। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जब गजनी का शासक नियुक्त किया और सिंहासन प्राप्त किया तो उसी समय मुइजुद्दीन की उपाधि धारण की थी किसने, मोहम्मद गौरी ने।
मोहम्मद गौरी 1173 से 1202 ईस्वी के मध्य अपने बड़े भाई गयासुद्दीन के अधीन गजनी के शासक रहे। आपको ये ध्यान रखना है कि 1173 से 1202 ईस्वी के मध्य में मोहम्मद गौरी स्वतंत्र शासक नहीं थे, बल्कि अपने बड़े भाई गयासुद्दीन के अधीन गजनी के शासक थे। हालांकि कुछ इतिहासकारों ने लिखा है कि वो स्वतंत्र शासक थे, लेकिन स्वतंत्र शासक नहीं थे, क्योंकि उस समय जो सिक्के जारी किए गए थे मोहम्मद गौरी के द्वारा, उन सिक्कों पर मोहम्मद गौरी का नाम नहीं बल्कि गयासुद्दीन का नाम है। तो इसीलिए ऐसा माना जाता है कि मोहम्मद गौरी स्वतंत्र राजा नहीं थे, बल्कि गयासुद्दीन के अधीन शासक थे। मोहम्मद गौरी 1202 से 1206 ईस्वी के मध्य स्वतंत्र शासक के तौर पर गौर प्रांत के शासक रहे। आपको ये यहाँ पे ध्यान रखना है कि 1202 से 1206 ईस्वी के मध्य में ही ये स्वतंत्र शासक के तौर पर इन्होंने शासन किया था, क्योंकि 1202 में गयासुद्दीन की मृत्यु हो गई थी। गयासुद्दीन की मृत्यु के बाद ये स्वतंत्र हो गए थे। मोहम्मद गौरी ने गयासुद्दीन की मृत्यु के बाद 1202 में सुल्तान की उपाधि धारण की थी। तो यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1202 में जब गयासुद्दीन की मृत्यु हो गई, इसके बाद सुल्तान की उपाधि किसने धारण की थी? मोहम्मद गौरी ने की थी। तो इसीलिए कभी-कभी इतिहासकारों ने ऐसा लिखा है, इनका पूरा नाम सुल्तान मोहम्मद गौरी। तो यहाँ पे जितना ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये आपको ध्यान रखना है। मोहम्मद गौरी शंसवानी वंश के शासक थे, परंतु कुछ इतिहासकारों ने गौर वंश का शासक माना है। आपको ये यहाँ पे ध्यान रखना है कि मोहम्मद गौरी ने स्वयं को शंसवानी वंश का शासक बताया है, लेकिन इतिहासकारों ने कहीं-कहीं पे गौर वंश का शासक लिखा हुआ है। मोहम्मद गौरी की राजधानियों का क्रम देखिए, मैं आपको बता दूं कि राजधानियों का क्रम, सबसे पहली जो राजधानी थी वो फिरोज कोह में थी। फिरोज कोह आधुनिक अफगानिस्तान में है। फिर हेरात को राजधानी बनाया, ये भी अफगानिस्तान में है। इसके बाद गजनी को राजधानी बनाया, ये भी अफगानिस्तान में है। और अंत में लाहौर में राजधानी बनाया और लाहौर आधुनिक पाकिस्तान में है। तो आपको यहाँ पर ये राजधानियों का क्रम याद रखना है और इनमें से दो राजधानियां आपको याद रखनी है, एक तो पहली राजधानी और गजनी। आपको ये दो राजधानियां याद रखनी है। मोहम्मद गौरी की भारत विजय। अब बात करते हैं मोहम्मद गौरी की भारत विजय पर। मोहम्मद गौरी ने पहला आक्रमण 1175 में मुल्तान के विरुद्ध किया था, जिसमें वहां के सिया शासक को पराजित कर विजय प्राप्त की थी। उसी समय सिंध के कुछ क्षेत्रों पर भी अधिकार कर लिया था। देखिए, मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि उस समय पाकिस्तान तो था नहीं, तो सारा का सारा क्षेत्र भारत के अंतर्गत आता था और मुल्तान आधुनिक पाकिस्तान में है।
तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो 1175 में पहला आक्रमण मोहम्मद गौरी के द्वारा किया गया था मुल्तान के विरुद्ध, और वहां एक सिया शासक शासन कर रहे थे तो उन्हें पराजित करके विजय प्राप्त की थी। और इस विजय को प्राप्त करने के बाद उसी समय यानी कि 1175 ईस्वी में ही सिंध के लिए प्रस्थान किया था किसने? मोहम्मद गौरी ने, और सिंध के कुछ क्षेत्रों पर भी अधिकार कर लिया था। मोहम्मद गौरी ने दूसरा आक्रमण 1176 ईस्वी में भेरा के विरुद्ध किया था और वहां की रानी ने स्वयं अपने राजा को विष दे के मार दिया था। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए, 1176 में दूसरा आक्रमण मोहम्मद गौरी के द्वारा किया गया था भेरा, जिसे आधुनिक उच्च के नाम से जाना जाता है, जो कि पाकिस्तान में है, तो उसके विरुद्ध में किया था। तो वहां की रानी ने क्या किया था पता नहीं, वहां की रानी और मोहम्मद गौरी के मध्य में क्या रिलेशन था ये किसी भी इतिहासकार ने इसके बारे में स्पष्ट जानकारी नहीं दी है। तो रानी ने स्वयं अपने राजा को जहर दे के मार दिया था। तो ये यहाँ की थोड़ी सी एक कहानी है, तो आपको ये यहाँ पर ध्यान रखनी है। ये 1178 ईस्वी में मोहम्मद गौरी ने अनहिलवाड़ा के सोलंकी राजा मूल राज द्वितीय के विरुद्ध आक्रमण किया था, जिसमें भीम द्वितीय ने अपनी मां नायिका देवी के नेतृत्व में आबू पर्वत के निकट मोहम्मद गौरी को बुरी तरह पराजित किया था। तो आपको ये ध्यान रखना है कि 1178 में मोहम्मद गौरी ने किसके विरुद्ध आक्रमण किया था? अनहिलवाड़ा के जो सोलंकी राजा थे जिनका नाम था मूलराज द्वितीय, तो मूलराज द्वितीय के विरुद्ध में आक्रमण किया था। तो ये युद्ध हुआ था आबू पर्वत के निकट में हुआ था और यहाँ पर नायिका देवी के नेतृत्व में, जो कि भीम द्वितीय की माता थी, तो नायिका देवी के नेतृत्व में ये युद्ध हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी की बहुत बुरी तरह पराजय हुई थी। सभी भारतीय राजाओं में मूलराज द्वितीय पहले राजा थे जिन्होंने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था। ये प्रश्न एक बार एग्जाम में पूछा गया था कि सबसे पहले मोहम्मद गौरी को किस भारतीय राजा ने पराजित किया था, तो वो थे मूलराज द्वितीय, जो कि सोलंकी वंश के राजा थे। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ये ग्यारह सौ उन्यासी ईस्वी में मोहम्मद गौरी ने पेशावर पर विजय प्राप्त की और उस समय पेशावर पंजाब के राजा के अधीन था। मैं आपको बता दूं कि पेशावर भी आधुनिक पाकिस्तान में ही है। ग्यारह सौ छियासी ईस्वी में मोहम्मद गौरी ने लाहौर के शासक खुसरो मलिक के विरुद्ध आक्रमण किया था, जिसमें खुसरो मलिक को बंदी बना लिया गया था। खुसरो मलिक गजनवी वंश के अंतिम शासक थे। यहीं से गजनवी वंश पूर्णतः समाप्त हो गया था। तो आपको ये यहाँ पे याद रखना है कि गजनवी वंश का अंतिम शासक कौन था? खुसरो मलिक। आपको ये यहाँ पे ध्यान रखना है विशेष तौर पे, क्योंकि ये एक बार एग्जाम में पूछा गया था ये क्वेश्चन, तो इसलिए इसको आपको विशेष तौर पे याद रखना है।
ग्यारह सौ नवासी में मोहम्मद गौरी के द्वारा तावर हिंद के किलों पर अधिकार कर लिया गया था। आपको ये यहाँ पर ध्यान रखना है कि तावर हिंद के किलों पर अधिकार कब किया गया था? ग्यारह सौ नवासी में किया गया था मोहम्मद गौरी के द्वारा। और यहीं से तराइन के प्रथम युद्ध की नींव गिर गई थी। आपको ये यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये तो था पार्ट वन। अगर आपको समझ में ना आया हो तो आप इसे दोबारा तिबारा जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। और इसका पार्ट टू बहुत जल्द आप सबको मिलेगा।